हर हर महादेव। तो दोस्तों, आज अगहन पूर्णिमा का आज बाबा बैद्यनाथ धाम का दर्शन करें। तो दोस्तों, आज है आठ दिसंबर। तो ये देख सकते हैं हमारा बाबा बैद्यनाथ धाम का कैसा है नज़ारा, तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार से भीड़ है और क्या स्थिति है बाबा बैद्यनाथ धाम का मंदिर का, वो मैं आपको दिखाऊंगा। और बहुत ही आज ज़्यादा भीड़ देखने को मिल रहा है और लाइन भी काफ़ी लंबी है, वो सारी चीज़ हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं हर कोई अपना जो है दंडवत प्रणाम करते हुए शिवगंगा से बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर तक आ चुके हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं धीरे धीरे ये जाएंगे और बाबा मंदिर, जो बाबा का मंदिर है उसके सामने पांच बार दंडवत प्रणाम करेंगे। फिर मैया पार्वती के मंदिर के पास पांच बार दंडवत प्रणाम करेंगे, फिर इनका ये पूरा कंप्लीट होगा। तो देख सकते हैं किस प्रकार से ये आ रहे हैं और काफ़ी बोल सकते हैं दिक्कत भी होती है भीड़ में, क्योंकि जब गली में आप चलेंगे तो काफ़ी भीड़ रहता है। और ये देख सकते हैं और भी बहुत सारे यहाँ पे आ ही रहे हैं श्रद्धालु, आप देखें तो धीरे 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 करके लगातार जो है इस गेट से आपको कभी भी खाली नज़र नहीं दिखेगा, हमेशा एक दो श्रद्धालु हमेशा आते रहते हैं। तो बहुत ही आ, आज का नज़ारा जो है बहुत ही बढ़िया है। और जैसे जैसे मतलब कि समय होता जाएगा और भी भीड़ होते रहेगा, क्योंकि अभी ठंड का मौसम है, बहुत कोई नहाने से कतराते भी हैं, तो इसलिए धीरे धीरे करके भीड़ बढ़ने वाला है। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा प्रांगण को दिखाते हैं। तो ये हमारा देख सकते हैं प्रांगण की ओर दिखाते हैं आपको, धीरे धीरे आप देख सकते हैं किस प्रकार से भीड़ बढ़ गया है, ये देख सकते हैं। और बहुत ही आनंदमय होता है यहाँ पे आने से। और जो स्ट्रेस बेकार मैं हमेशा बोलता हूँ, बहुत तकलीफ़ जो रहती है ना वो दूर हो जाता है। और जो भी आप मन्नतें मांगते हैं वो सारा पूर्ण होता है। और यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से आपका यहाँ पे भीड़ देखने को मिल रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ तो ये मैया पार्वती का है और यहाँ पे लगातार भीड़ यहाँ पे है, देख सकते हैं। लाइन तो नहीं लगा है, लेकिन फिर भी जो इधर से आप सीढ़ी से जा रहे हैं उसको लगना पड़ रहा है लाइन पे। और सावन में तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ देखने को मिलता है, अभी तो बहुत कम है, फिर भी देख सकते हैं आज बहुत भीड़ है। और ये रहा बाबा बैद्यनाथ धाम शिवलिंग। अगर आप दर्शन करना चाहते हैं तो आपको जो रेलिंग होते हुए आना पड़ेगा। तो ये देख सकते हैं पूरा एकदम भीड़ है, एकदम कचाकच इसमें भरा हुआ रहता है सावन में। और अभी तो फिर भी उतना ज़्यादा नहीं है, फिर भी भीड़ है और भी धीरे धीरे भीड़ आपको देख बढ़ेगा, वो आपको देखने को मिलेगा। देख सकते हैं किस प्रकार से रेलिंग होते हुए आपको कम से कम अभी एक किलोमीटर तो ज़रूर घूमना पड़ता है इस रेलिंग में। तो ये था हमारा बाबा बैद्यनाथ धाम का आज का नज़ारा। तो देख सकते हैं किस प्रकार से, थोड़ा सा मैं और आपको प्रांगण घुमा के दिखाता हूँ कि किस प्रकार से है।
तो ये देख सकते हैं, हर मंदिर अगर हम घूम एक एक करके दिखाएँ तो काफ़ी समय लग जाएगा और अभी आज भीड़ है तो संभव नहीं है सभी मंदिर को दिखाना। तो मैं बहुत सारे वीडियो में दिखाया हूँ सभी मंदिर को, आप जाके ज़रूर देख सकते हैं। और आज तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ है, तो ये देख सकते हैं हर मंदिर तरफ। और ये हम आप आ चुके हैं जहाँ से कि अगर आप मंदिर में पूजा कर लें तो निकास, निकासी द्वार जो है वहाँ पे है, तो यहाँ से आपको सीधा निकलना होगा। और काफ़ी अभी जो ठंड मौसम में ये चीज़ हमको ज़्यादा देखने का मिल रहा है कि मुंडन वगैरह ज़्यादा चीज़ चीज़ हो रहा है, मुंडन वगैरह। और अभी शादी ब्याह का भी माहौल है, तो इस वजह से भी काफ़ी आपको यहाँ पे जोड़ी मिलेंगे जो कि पूजा कर रहे हैं। और ये सारी चीज़ यहाँ पे आज ज़्यादा देखने को, ये देखिए निकास द्वार है, इधर से जा नहीं सकते हैं लेकिन आप सिर्फ निकल सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं सब कोई पूजा करके निकल रहे हैं। तो ये था हमारा बाबा बैद्यनाथ धाम का नज़ारा। कैसा रहा आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और लगातार अगर आप हमारा इस तरह का देखना चाहते हैं बाबा बैद्यनाथ धाम का वीडियो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हमेशा रोज़ वीडियो अपलोड करता हूँ और रोज़ का ये दर्शन आपका हो जाएगा। और एक बार अगर आप देख लें मंदिर का तो आपका दिन हमेशा शुभ रहेगा। तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और भोले बाबा के लिए एक लाइक भी कर दें। Thank you.